ग्यारहवीं कक्षा की पाठ्यपुस्तक अंतरा से ये पाठ आप सबके सामने पेश है। पाठ का नाम है उसकी माँ और लेखक हैं pandey bechan sharma ugra जी। उनके जीवन के विषय में हम यहाँ पर पढ़ेंगे और साहित्यिक साहित्यिक जीवन को भी साथ साथ हम जानेंगे कि उनका साहित्यिक और व्यक्तिगत जीवन कैसा रहा है। pandey bechan sharma sharma ugra का जन्म उत्तर प्रदेश के मिर्जापुर जिले के चुनार नामक ग्राम में हुआ था। तो हमें यहाँ पर ये पता लगता है कि pandey bechan sharma ugra जी जो हैं उनका जन्म उत्तर प्रदेश में हुआ और जो जिला है वो मिर्जापुर है और गांव का नाम चुनार है। परिवार में अभावों के कारण उन्हें व्यवस्थित शिक्षा पाने का सुयोग नहीं मिला। परिवार में अभावों के कारण, अभाव यानी कि वो परिस्थितियां थी जिसकी वजह से वो पढ़ नहीं पाए एक व्यवस्थित क्रम में, जिस तरीके से बाकी लोग एक नाम कमाने के लिए या एक बेहतरीन ओहदा पाने के लिए व्यवस्थित शिक्षा लेते हैं, तो वो मौका उन्हें नहीं मिला परिवार की तरफ से अभावों के कारण। लेकिन अपनी नैसर्गिक प्रतिभा, नैसर्गिक प्रतिभा यानी जिसको हम कहते हैं गॉड गिफ्टेड या फिर भगवान की तरफ से वो जो प्रतिभा उन्हें मिली है, नैसर्गिक प्रतिभा जो है, और उनकी अपनी साधना यानी उनकी मेहनत से उन्होंने अपने समय के अग्रणी यानी उनके समय में जो सबसे आगे रहने वाले शिल्पीकार थे, यानी कि गद्य शिल्पी यानी जो साहित्य लिखा करते थे, गद्य साहित्य, और उनका बहुत नाम था, उनके रूप में उन्होंने अपनी पहचान बनाई। किसके जरिए? अपनी प्रतिभा और साधना के जरिए। अपने तेवर और शैली के कारण उग्र जी अपने समय के चर्चित लेखक रहे हैं। यानी जो उग्र जी का तेवर रहा है, लिखने का जो तरीका रहा है, वो उनको अलग बनाता है और एक चर्चित लेखक भी बनाया। अपने कवि मित्र निराला की तरह उन्हें भी पुरातन पंथियों के कठोर विरोध का सामना करना पड़ा। यानी जो पुरातन पंथी हैं, जो अपने विचार, पिछड़े विचारों की वजह से आगे आने वाले लोगों को पीछे की तरफ घसीटने की कोशिश करते हैं, वो अपने कवि मित्र यानी जो उनके कवि मित्र निराला जी हैं, और निराला जी को तो सभी जानते हैं कितने क्रांतिकारी विचारों वाले और अपने लेखन में भी अपनी क्रांति को दिखाते हुए हमें पता लगता है कि निराला जी कितने बड़े और उच्च कोटि के साहित्यकार रहे हैं। तो वही मित्र उनके थे और उन्होंने भी उसी तरह, जिस तरह निराला जी पुरातन पंथियों का विरोध करते रहे, उसी तरीके से उग्र जी ने भी उनका विरोध किया। पत्रकारिता से उग्र जी का सक्रिय संबंध था। सक्रिय यानी एक्टिव थे वो, और उससे उनका संबंध गहरा था। पत्रकारिता से भी वो जुड़े थे। वे आज विश्वमित्र, स्वदेश, वीणा, स्वराज्य और विक्रम के संपादक रहे हैं, यानी एडिटर रहे हैं। किस किस के? आज के, विश्वमित्र के, स्वदेश के, वीणा के, स्वराज्य के और विक्रम के। लेकिन मतवाला मंडल के प्रमुख सदस्य के रूप में उनकी विशेष पहचान है। मतवाला मंडल के रूप में वो एक प्रमुख सदस्य सदस्य की भूमिका निभाते रहे हैं। उग्र जी ने शताधिक शताधिक यानी कि सौ से ज़्यादा कहानियाँ लिखी हैं, जो पंजाब की महारानी, रेशमी, पोली इमारत, चित्र विचित्र, कंचन सी काया, काल कोठरी, ऐसी होली खेलो लाल, कला का पुरस्कार आदि में संकलित है। चंद हसीनों के खतूत, बुधुआ की बेटी, दिल्ली का दलाल, मनुष्यानंद आदि अनेक यथार्थवादी उपन्यासों की भी उन्होंने रचना की है। यथार्थवादी जो वास्तविकता को पेश करते हैं वो उपन्यास उन्होंने लिखे हैं। कहानी और उपन्यास के अतिरिक्त उन्होंने आत्मकथा भी लिखी है, संस्मरण भी लिखे हैं, रेखा चित्र आदि के क्षेत्रों में भी उनकी लेखनी जो है वो गतिशील रही है, यानी एक्टिव रही है। उन्होंने उसमें भी लिखा है, उन विधाओं में भी लिखा है। उनकी आत्मकथा जो है वो apni khabar, apni khabar नाम से उनकी एक आत्मकथा है जिसको बायोग्राफी कहते हैं। साहित्य जगत में बहुचर्चित है। उन्होंने महात्मा ईसा नाटक है और ध्रुव धारण खंड काव्य की भी रचना की है। उग्र जी की कहानियों की भाषा जो है वो सरल है, अलंकृत है और व्यवहारिक है, जिसमें उर्दू के व्यवहारिक शब्द भी अनायास ही आ जाते हैं। उग्र जी ने अपनी रचनाओं में जिन जिस तरीके की भाषा का प्रयोग किया है वो भाषा सरल है, अलंकृत भी है और व्यवहारिक भी है, यानी उसे आप अपने व्यवहार में भी ला सकते हैं और उसमें उर्दू के कुछ व्यवहारिक शब्द भी अचानक से आ जाते हैं, इस तरीके से महसूस होते हैं, यानी जिसे हम कहते हैं कि फ्लो में आना। भावों को मूर्तिमंत मत मंत करने में इनकी भाषा अत्यधिक सजीव और सशक्त कही जा सकती है। भावों को मूर्तिमत करने में यानी कि वो अपने भावों को बेहतरीन तरीके से, अपनी भाषा को और शैली को सब में एक ढाल में ढालकर और उसको बहुत ही सजीव तरीके से और सशक्त रूप से पेश करते हैं। यानी कि अपने विचारों को पेश करने के साथ साथ अपने भावों को भी उसमें शामिल कर लेना और भाषा जो कि सजीव भी लगे, सशक्त भी हो और सरल भी हो, अलंकृत भी हो, व्यवहार वाली भी हो, उर्दू के शब्द भी हो, तो आप सोच सकते हैं कि कितनी प्रतिभा होगी जो इन सब का मेल जोल बनकर हमें एक रचना मिलती है, जो पाठक के मर्म स्थल पर सीधा प्रहार करती है। यानी आप देखते हैं कई फिल्में होती हैं, नाटक होते हैं, कहानियाँ होती हैं, उसमें इस तरीके से विचार प्रस्तुत किए होते हैं लेखक ने कि सीधे हमारे दिल को छूती है, या फिर हम उसको ऐसा कनेक्ट करते हैं, ऐसा लगता है ये हमारी ही लाइफ की तो कहानी है। तो इस तरीके से ये हमारे मर्म स्थल पर सीधा प्रहार करती है, यानी हमें छू जाती है।
भावों के अनुरूप इनकी शैली भी व्यंग्यपरक है। इनकी कहानियों में उसकी माँ, शाप, कला का पुरस्कार, जल्लाद और देशभक्त आदि विशेष प्रसिद्ध हैं। उग्र जी प्रेमचंद युगीन कहानीकार हैं, यानी प्रेमचंद युग के ये एक कहानीकार हैं, इसलिए उस समय की प्रमुख जो प्रवृत्ति है वो थी समाज सुधार, इनकी कहानियों में भी मौजूद मिलती है। सभी जानते हैं कि प्रेमचंद कैसे लेखक हैं जिन्होंने समाज को अपने साहित्य में पेश किया है, और ये प्रेमचंद युगीन कहानीकार हैं तो जाहिर सी बात है कि इनके विषय में भी हमें समाज सुधार संबंधित कहानियाँ या फिर विषय देखने को मिलेंगे। उसकी माँ कहानी देश की दुरावस्था से चिंतित युवा पीढ़ी के विद्रोह को नए रूप में प्रस्तुत करती है। उसकी माँ एक कहानी है जो देश की हालत, बिगड़ी हालत से जो युवा पीढ़ी है वो चिंतित है और वो विद्रोह करती है, उस विद्रोह को एक नए रूप में प्रस्तुत करती हुई दिखाई देती है। ये युवा पीढ़ी देश की दुरावस्था का जिम्मेदार शासन तंत्र को मानती है, यानी यहाँ पर देश की जो बुरी हालत है उस बुरी हालत से युवा पीढ़ी जो है वो पीड़ित है, परेशान है, और इसका जिम्मेदार वो शासन तंत्र यानी सरकार को मानती है तथा इस शासन तंत्र को उखाड़ फेंकना चाहती है। दुष्ट व्यक्ति नाशक राष्ट्र के सर्वनाश में अपना योगदान ही इस पीढ़ी का सपना है, यानी इस पीढ़ी का जो सपना है, युवा पीढ़ी का जो सपना है वो ये है कि ऐसा तंत्र जो व्यक्ति का के दुख का कारण बनता है, ऐसे राष्ट्र के सर्वनाश में वह अपना योगदान देगा। यथार्थ के तूफानों से बेपरवाह ये पीढ़ी जानती है कि नष्ट हो जाना तो यहाँ का नियम है, जो संवारा गया है वो बिगड़ेगा ही। हमें दुर्बलता के डर से अपना काम नहीं रोकना चाहिए। कर्म के समय हमारी भुजाएं दुर्बल नहीं, भगवान की सहस्र भुजाओं की सखियां हैं। तो इस तरीके से यहाँ पर युवा पीढ़ी का जो जोश है देश के लिए, जो सरकारी तंत्र जो है वो बिगाड़ने में लगे हैं, उसके प्रति प्रति उसका क्रोध यहाँ पर हमें देखने को मिलेगा। नई पीढ़ी का जो ये विद्रोही स्वर है, जहाँ राजसत्ता से विद्रोह की मशाल लिए खड़ा है, वहीं पूर्ववर्ती पीढ़ी का बुद्धिजीवी समाज अपनी सुविधा के लिए राजसत्ता के तलवे चाटने को तैयार है। अब यहाँ पर एक चीज़ और भी दिखाई गई है, युवा पीढ़ी जो आज का समय है, जो आज की पीढ़ी है, युवा पीढ़ी, वो शासन तंत्र की बुराइयों को देख रही है और देख रहा है कि वो किस तरीके से प्रजा को या फिर जनता को नुकसान पहुंचा रही है। लेकिन जो पुरानी पीढ़ी है, पिछली पीढ़ी है, वो बुद्धिजीवी है, वो बुद्धि से कमा काम लेती है और समाज में अपनी सुविधा के लिए, यानी अपनी सुविधा को वो सिर्फ ध्यान में रखती है और इसके लिए वो राजसत्ता के तलवे चाटने को तैयार है। लेकिन जो आज की युवा पीढ़ी है वो राजसत्ता के तलवे चाटना पसंद नहीं करती है और वो उसके लिए विद्रोह कर रहा है। और यहाँ पर पिछला पिछली पीढ़ी जो है, जो बुद्धिजीवी है, जो दिमाग से काम ले रहा है और अपनी सुविधाओं के लिए सत्ता के तलवे चाटने को भी तैयार है। ये दोनों द्वंद्व और द्वंद्व क्या आपको डिफरेंस यहाँ पर देखने को मिलेंगे दो पीढ़ियों का।
इन दोनों के बीच खड़ी है एक माँ जो अपना बेटा चाहती है, अपना लाल, और उसकी खुशहाली चाहती है। समाज के दो सिरों के बीच खड़ी ममतामयी माँ लाख कोशिशों के बावजूद व्यवस्था की चक्की से अपने बेटे को बचा नहीं पाती है। पूरी कथा में व्याप्त तत्कालीन जनमानस, पूरी जो कहानी है उसमें उस समय के जो जनमानस है, लोग हैं, स्वाधीनता आंदोलन तथा माँ की ममता का सजीव चित्रण पाठक को उद्वेलित कर देता है। तो आपको ये सारी चीज़ें इस पाठ के अंतर्गत देखने को मिलेंगी और एक नए विषय के साथ देखने को मिलेंगी।